Hello everyone and welcome back to my channel Learner's Hub. तो आज जो हम लोग पोएम डिस्कस करने जा रहे हैं उसका नाम है Cock crow, जो कि एक ऑस्ट्रेलियन पोएटिस rosemary dobson के द्वारा लिखा गया है। तो rosemary dobson जो हैं वो one of the greatest Australian poets में से एक हैं, जिन्होंने ईयर 1940s के दौरान उन्होंने ऑस्ट्रेलियन पोइट्री को मॉडर्नाइज करने का काम किया था और उनका जो लिखने का टेक्निक था, उनका जो लिखने का स्टाइल और थीम था, वो ऑस्ट्रेलिया के ट्रेडिशनल थीम से बिल्कुल अलग था और वो ऑस्ट्रेलियन के ट्रेडिशनल थीम से बिल्कुल हट कर वो कंटेम्प्रेरी आइडियाज़ और टॉपिक्स पे लिखना पसंद करती थी। और वर्ल्ड वॉर टू के बाद जब सब कुछ बिल्कुल बदल सा गया था और एकदम चेंज सा हो गया था, तब उस समय उन्होंने उस चेंज को या उस बदलाव को रिजेक्ट करने के बजाय उन्होंने उस चेंज को एक्सेप्ट किया और उन्होंने लोगों को उसका इम्पोर्टेंस समझाया। तो 1940s के दशक में ऑस्ट्रेलिया में जो उस समय सोसाइटी था वो बेसिकली पैट्रियार्कल या मेल डोमिनेटेड सोसाइटी था, जिसकी वजह से rosemary dobson की जो ज़्यादातर पोएम्स थी वो वुमेनहुड, मदरहुड और इसी तरह के थीम्स पर बेस हुआ करती थी और जिनमें वो एक वुमेन के ऊपर जो रिस्ट्रिक्शंस इम्पोज किए जाते हैं mainly in a male dominated और पैट्रियार्कल सोसाइटी, वो उन्हें अपने पोएम्स में एक्सप्लोर करने की कोशिश करती हैं। तो ये पोएम जो है Cock crow, वो बेसिकली पांच स्टैंजाज में लिखा गया है और इसके हर एक स्टैंजा में टोटल चार लाइन कंटेन करते हैं, जहाँ पर इसके पहले स्टैंजा में तो पोएटिस हमें ये बताती हैं कि कैसे एक महिला अपने सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ और अपने सारे ड्यूटीज़ को छोड़कर वो एक अलग राह पर चलना चाहती है और वो एक वॉक पर जाना चाहती है। फिर इसके अगले तीन स्टैंजाज में पोएटिस हमें उस लेडी के थॉट्स के बारे में बताती हैं कि कैसे वो लेडी अपने वॉक के थ्रू वो अपने इमोशन से, अपने फीलिंग से और अपने थॉट्स के साथ स्ट्रगल करती है। और इसके लास्ट स्टैंजा में वो हमें ये बताती हैं कि कैसे वो लेडी वापस अपने घर लौट आती है। तो चलिए, ये तो हो गया इस पोएम से रिलेटेड कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन। तो अब बिना टाइम वेस्ट किए आज का जो हमारा पोएम है Cock crow, इसे हम लोग शुरू करते हैं। तो इसके फर्स्ट स्टैंजा की शुरुआत कुछ इस तरह से होती है कि Wanting to be myself alone between the lit house and the town, I took the road and at the bridge turned back and walked the way I had come. तो इन लाइंस में लिट हाउस का मतलब है एक लेडी या एक महिला की जो डोमेस्टिक रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती है या फिर उसके घर की जो ड्यूटीज़ होती है वो। फिर टाउन का मतलब यहाँ पर किसी नगर से नहीं है, बल्कि टाउन का मतलब यहाँ पर एक लेडी के पर्सनल डिज़ायर से है, उसके ख्वाहिशों से, उसकी आज़ादी से और उसके सेल्फ एक्सप्रेशन से है। और ब्रिज का मतलब यहाँ पर वो बीच का रास्ता है जो कि उस महिला को एक तरफ तो उसके रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ और उसके ड्यूटीज़ की तरफ लेकर जाता है और दूसरी तरफ वो ब्रिज उसे उसके फ्रीडम और उसके आज़ादी की ओर लेकर जाता है।
तो इस स्टैंजा का ओवरऑल मीनिंग ये है कि कोई महिला या कोई लेडी है जो कि हमसे ये कहती है कि वो एकदम अकेले रहना चाहती है ताकि वो अपने पर्सनालिटी के दूसरे और वैल्यूज़ को एक्सप्लोर कर सके, वो अपने पर्सनल डिज़ायर्स को और अपने पर्सनल फ्रीडम को एक्सप्रेस कर सके। बट वो इस प्रॉब्लम में आकर या इस दुविधा में आकर फंस गई है कि उसे किस रास्ते को चूज़ करना चाहिए। क्या उसे अपने फैमिली के रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ और ड्यूटीज़ के साथ ही उलझे रहना चाहिए या फिर उसे अपने पर्सनल डिज़ायर और फ्रीडम की तरफ आगे बढ़ना चाहिए। तो वो इन दोनों के बीच में कंफ्यूज हो गई है और एकदम उलझ सी गई है। फिर आगे के लाइंस में हमें ये पता चलता है कि वो महिला या वो लेडी जो है वो फिर ये डिसीजन लेती है कि वो एक वॉक के लिए बाहर जाएगी ताकि वो उस रास्ते को चूज़ कर सके जिससे कि उसे उन सारे बंधनों से आज़ादी मिल जाए और वो बिल्कुल फ्री हो जाए। बट ब्रिज के पास पहुंचकर, यानी उस रास्ते के बीच में पहुंचकर जिसके एक तरफ तो उसकी फैमिली है और दूसरे तरफ उसकी आज़ादी है, वहाँ पर पहुंचकर वो दोबारा से एक बार पीछे की ओर देखती है और वो फिर से वहीं चलकर वापस आ जाती है जहाँ से उसने उसकी शुरुआत की थी। यानी वो लेडी अपने पर्सनल डिज़ायर और अपने डोमेस्टिक ड्यूटीज़ के बीच में एकदम कंफ्यूज हो गई है कि उसे अपने आज़ादी को चुनना चाहिए या उसे अपने फैमिली को चूज़ करना चाहिए। फिर पोएटिस आगे के स्टैंजा में ये लिखती हैं, Three times I took that lonely stretch, three times the dark trees closed me round, the night absolved me of my bonds, only my footsteps held the ground. यानी वो लेडी या वो महिला जो है वो एक बदलाव चाहती है, एक चेंज चाहती है और वो अपने पैशन को और अपने फ्रीडम को ढूंढना चाहती है, बट उसके डोमेस्टिक रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ की वजह से और उसके ड्यूटीज़ की वजह से वो ये डिसाइड नहीं कर पा रही कि उसे कौन से पाथ को चूज़ करना चाहिए और वो बार बार आगे और पीछे की ओर वो उस अकेले रास्ते में वॉक करती है। यानी वो तीन बार वो इसी तरह से वॉक करती है और तीन बार वो उन रास्तों में जो घने काले पेड़ से ढके होते हैं वो उनसे घिरी होती है। और यहाँ पर डार्क ट्रीज़ का एक और मतलब ये भी हो सकता है कि वो लेडी तीन बार इसी तरह से अपने माइंड के डार्क थॉट्स या कंफ्यूजिंग थॉट्स से घिरी होती है और फिर अचानक से उस रात के अंधेरे में उस लेडी को ऐसा लगता है कि वो अब बिल्कुल आज़ाद हो गई है, वो बिल्कुल अब फ्री हो गई है और वो अपने सारे बंधनों से और अपने सारे रिश्तों से बिल्कुल मुक्त हो गई है। She feels totally free and light from all the earthly ties और उसके अब बस पैर जो हैं वही इस धरती पर टिके हुए हैं और बाकी सभी तरह से वो बिल्कुल आज़ाद और फ्री हो गई है और उसे बिल्कुल हल्का महसूस होने लगता है। यानी जब रात के अंधेरे में जब वो दिखाई नहीं देती है या वो जब उस समय विजिबल नहीं होती है, तब उसकी अंदर की जो सेल्फ है वो खुद को फ्री या एकदम आज़ाद महसूस करती है from all the earthly ties. फिर इसके नेक्स्ट स्टैंजा में पोएटेस ये लिखती हैं, My mother and my daughter slept, one life behind and one before, and I that stood between denied theirs need in shutting to the door. यानी वो महिला जो है, जब वो अपने आज़ादी की राह पर आगे बढ़ रही होती है, तब उस समय उसे अपने सोते हुए माँ की और अपने बेटे की एक बार तस्वीर दिखाई देती है, उसे उनका ख्याल आता है। तो एक तरफ तो वो लेडी अपने पिछले ज़िंदगी को देखती है जो कि उसके फैमिलियल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ और ड्यूटीज़ से घिरे हुए हैं, और दूसरे तरफ वो उस ज़िंदगी को देखती है जो कि उसके सामने खड़ी है और वो उसकी आज़ादी की ज़िंदगी है। तो वो उन दोनों ज़िंदगियों के बीच में खड़े होकर उसे ऐसा लगता है कि अगर वो अपने सामने जो उसकी ज़िंदगी है, जो उसकी आज़ादी की ज़िंदगी है, अगर वो उसे चूज़ करती है और आगे बढ़ती है और वो उस दरवाज़े को भी बंद कर देती है जो कि उसे उसके फैमिली से लिंक करता है या कनेक्ट करता है, तो उस वक्त उसे अपने अंदर से ऐसा फील आता है कि उसने अपने फैमिली को धोखा दिया है, उसने उनसे गद्दारी की है और उसने उनके एक्सपेक्टेशंस का कत्ल किया है। तो ये सारे ख्याल उस लेडी के मन में उस समय आ रहे होते हैं जब वो लेडी उस राह पर आगे बढ़ रही होती है। फिर पोएटेस आगे लिखती हैं, And walking up and down the road knew myself separate and alone, cut off from human cries, from pain and love that grows about the bone. यानी जब वो लेडी अपने उस वॉक को कंटिन्यू रखती है और वो बार-बार उस रोड पर ऊपर और नीचे की ओर चलती रहती है, तब उस समय उस लेडी को ये एहसास होता है कि वो अपने फैमिली से अलग होने के बाद ही उसे अपने ट्रू सेल्फ के बारे में पता चलता है और वो अपने आप को जान पाती है। बट लेटर ऑन जब वो लेडी अपने इस वॉक को इसी तरह से कंटिन्यू रखती है, तब उसे ये समझ में आता है कि इस तरह से वो अपने सारे कनेक्शंस को तोड़ रही है, जिसके वजह से उसे पेन हो रहा है। क्योंकि अगर हम किसी को प्यार करते हैं और हम उनसे कनेक्शंस तोड़ने की कोशिश करते हैं और उनसे दूर जाने की कोशिश करते हैं, तो ये एक काफ़ी सिंपल सी बात है कि हमें दर्द तो डेफिनेटली होगा ही। तो वो लेडी भी इस बात को यहाँ पर एक्नॉलेज करती है दैट इवन दो उसके फैमिली की जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ और ड्यूटीज़ हैं वो उसे एक बंधन में बांध कर रखती है, बट उसकी वही फैमिली का लव उसे स्ट्रेंथ भी देता है और उसे ताकत भी पहुंचाता है। तो हाँ, थोड़े समय के लिए उस लेडी को ऐसा ज़रूर लगा कि वो अब बिल्कुल फ्री हो गई है और वो एकदम आज़ाद हो गई है, बट वो इस एक्सपीरियंस को ज़्यादा तक अपने आप तक समेट कर नहीं रख पाती है। और फाइनली उसे फिर ये रियलाइज़ होता है कि उसकी फैमिली ही उसकी असली ताकत है और उनका लव ही उसे ग्रो करने में सपोर्ट करता है। और अब इसके फाइनल या आखिरी स्टैंजा में पोएटेस ये लिखती हैं, Too brief illusion, thrice for me I heard the cock crow on the hill and turned the handle of the door, thinking I knew his meaning well.
तो इन लाइंस में पोएटेस ने बाइबल के एक एल्यूशन का इस्तेमाल किया है, जिसके अकॉर्डिंग लॉर्ड जीसस ने एक भविष्यवाणी की थी कि उनके एक फॉलोअर जिसका नाम पीटर था, वो उन्हें पहचानने से तीन बार इनकार कर देगा और वो जब तीसरी बार इनकार करेगा तभी उस दिन मुर्गा सुबह की बांग देगा। तो जब तीनों बार पीटर लॉर्ड जीसस को पहचानने से इनकार कर देता है और मुर्गा सुबह की बांग दे देता है, तभी उसे रियलाइज़ होता है कि उसने कितनी बड़ी गलती की है और फिर बाद में उसे पछतावा होता है। तो ठीक उसी तरह से इस पोएम में भी जब तीन बार मुर्गा सुबह सुबह पहाड़ी पर से बांग देता है और जब वो बांग उस महिला को सुनाई देती है, तभी उसे ये एहसास होता है या उसे ये रियलाइज़ होता है कि उसने कितनी बड़ी गलती की है और वो दोबारा से अपने घर के दरवाजे को घुमाती है और उसे समझ में आता है कि उसे क्या करना चाहिए और वो दोबारा से अपने घर में वापस लौट आती है by relinking with the realities of her existence. So in spite of all this thing कि वो लेडी फ्री होना चाहती थी और वो अपने आप को एक्सप्लोर करना चाहती थी, बट थोड़े समय के बाद उसे ये रियलाइज़ होता है that her family is more precious and dear to her than anything else. So she starts feeling guilty और इसीलिए वो वापस अपने घर लौट आती है जब वो उस मुर्गे की बांग सुनती है। तो इस तरह से वीडियो ख़त्म होता है एंड आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ आप कमेंट करके ज़रूर बताएं, लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ and thank you for watching.